जीवन्ती यानी Dodi नामक शाक श्रेष्ठ के विषय में काफी मतभेद है। इस वीडियो में अब इसका निराकरण करने का प्रयास किया गया है। कुछ लोग जीवन्ती, सवर्ण जीवन्ती एवं ह्रस्व तथा दीर्घ जीवन्ती आदि इसके भेद मानते हैं, लेकिन हमारे मत से Leptadenia reticulata को ही जीवन्ती मानना उचित है। कुछ लोग Dendrobium macraei को जीवन्ती मानते हैं, जो पीले रंग की बाजार में बिकती है। अष्टाङ्ग संग्रह सूत्र स्थान अध्याय 7 श्लोक संख्या 131 तथा निघंटुओं में दो भेद लिखे हैं। इसे राजनिघंटु में उल्लिखित हेमा तथा आगे भाव प्रकाश में सुवर्णवली कहा गया है। प्रियव्रत शर्मा जी ने द्रव्यगुण विज्ञान में इसे लेप्टाडेनिया का दूसरा भेद Leptadenia pyrotechnica जीवन्ती का भेद हो सकता है ऐसा कहा है, और इस खींप Dodi को प्रसारणी भेद भी होने को कहा गया है। इन सभी का यहाँ वर्णन किया गया है। कुछ लोगों ने Dregea volubilis को जीवन्ती लिखा है, जिसे कहीं कहीं लाखन कहा जाता है तथा उसका मुरवा के स्थान पर कहीं कहीं प्रयोग किया जाता है, लेकिन मुरवा की बेल भी अलग ही होती है। पंजाबी में जीवन्ती नाम Cimicifuga foetida को दिया हुआ है, जो जीवन्ती शाक से बिल्कुल भिन्न है। सबसे पहले वर्णन करते हैं हरणडोडी का, जिसका वैज्ञानिक नाम है Dregea volubilis. गुजराती में इसको हरणडोडी, कड़वी Dodi, कड़वो खरखोडो, मोटी Dodi कहा जाता है। हिंदी में अकड़ बेल, हरणडोडी और विषमुष्टि। कच्छी भाषा में डोरीवल, मराठी में हरणडोडी, संस्कृत में इसको बहुपर्णी, बहुवली, दीर्घपत्रा, हेमाहा, हेमजीवंती, हेमक्षीरी, हेमा, हेमलता, हेमपुष्पी, हेमवली, हिमाश्रया, हिमवती, जीवदात्री, जीवन्ती आदि नाम कहे गए हैं। इसका उपयोग कहाँ पर और कैसे किया जाता है? यह शोथहर, कफघ्न, वांति कारक है। फोड़ों पर इसका पोटिस लगाया जाता है। इसके फूल सुगंधित होते हैं, उसे देवमाला में प्रयोग किया जाता है। नासा विरेचन के लिए इसकी कोमल शाखा का रस नाक में डाला जाता है। इससे विरेचन होकर सर्दी, जुकाम और कामला में लाभ होता है। यह मजबूत रेशे बनाने में भी उपयोगी है। छोटिया नागपुर बाजू ब्राह्मण लोग इसकी जनोई बनाकर पहनते थे। इसका उपयोगी भाग की बात करें तो सर्वांग भाग उपयोगी होता है, यानी फूल, फल, पत्ता, मूल आदि। फिर आता है Pentatropis capensis, गुजराती में जिसे शिगरोटी, सूर्याबेल, सूरजबेल कहा जाता है। संस्कृत में जीवन्ती, काकनासिका, हिंदी में लघु जीवन्ती। इसका वर्णन इस प्रकार है।
यह बंगाल, उड़ीसा, डेक्कन, महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा गुजरात में पाई जाती है। इसकी बेल पतली तथा आरोहणशील होती है। पत्ते आयताकार, समकोण एवं अंडाकार, दीर्घवृत्ताकार होते हैं। पुष्प बैंगनी रंग के आते हैं। इसकी अन्य जाति Pentatropis spiralis का भी इसी नाम से व्यवहार किया जाता है। अब बात करते हैं उपयोग की, तो यह शीतल, स्वादिष्ट, मधुर, स्निग्ध, रसायन, चक्षुष्य, ग्राहक, लघु, धातुवर्धक, वृष्य और बलकारक, कफकारक और वात रोग, बुखार, दाह, त्रिदोष, नेत्र रोग, रक्तपित्त, रक्तदोष, भूत बाधा नाशक है। इसके फल मधुर, धातुवर्धक और पचने में भारी है। इसमें सिलिसिलिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह फंगस रोधी, जीवाणुनाशक एवं चर्म रोगों में उपयोगी है। इसकी जड़ कर्णशूल में उपयोगी है। इसके कच्चे फल बच्चे बड़े चाव से खाते हैं और आंखों के लिए लाभकारी होती है। अब बात करते हैं Leptadenia pyrotechnica यानी खींप Dodi. इसके उपयोग, खींप जिसका वानस्पतिक नाम Leptadenia pyrotechnica है और यह एक रेगिस्तानी भूमि की वनस्पति होती है जो विशेष रूप से कच्छ और राजस्थान के रेगिस्तानी हिस्सों में पाई जाती है। इसे पंजाबी में खींप कहते हैं। खींप को कूटने से जो पानी निकलता है वो पानी अर्थात इसका रस बहुत पुराना अथवा दीर्घकालिक चुभे हुए कांटे अथवा मवाद के अंदर फंसी हुई किसी नुकीली वस्तु को निकालने के लिए अत्यंत लाभकारी होता है। राजस्थान में खींप के सूखने के पश्चात झोपड़ा बनाने में तथा झाड़ू बनाने में काफी हद तक प्रयोग किया जाता है तथा इसकी सब्जी भी बनाई जाती है और वह बहुत स्वादिष्ट होती है। इसकी जेल का भी प्रयोग किया जाता है जिससे शरीर में खुजलाहट की कमी होती है और चेहरे पर चमक आती है। आगे बात करते हैं arkpushpi के बारे में, जिसका वानस्पतिक नाम है Holostemma annularium. गुजराती में जिसको खणेर, खीरण, chhirdodi, खीरवेल, छिरवेल आदि नाम से जाना जाता है। हिंदी में arkpushpi और छिरबेल, मराठी में चिरबेल और chhirdodi, नेपाली में जीवंती, संस्कृत में जीवंती, सूर्यवली, arkpushpi, chhirdodi, शिरणी आदि नामों से जानी जाती है। अब बात करते हैं उपयोग की, तो arkpushpi की जड़ और पत्तियों का उपयोग मकड़ी के जहर में, जलन के साथ बुखार में इलाज के लिए पाउडर और रस के रूप में किया जाता है। इसकी जड़ का काढ़ा घी के साथ मिलाकर पीने से जलन और बुखार दूर होता है। नेत्र रोग यानी दृष्टि दोष में इसकी पत्तियों का उपयोग सब्जी के रूप में किया जाता है। घाव में arkpushpi का लेप स्थानीय रूप से 3 दिनों तक लगाया जाता है, जिससे घाव भर जाता है। फिर बात करते हैं वर्षा Dodi की, जिसका वैज्ञानिक नाम है टेलोसमा पेलिडा या परगुलारिया पेलिडा। हिंदी में सुरकिला कहा जाता है, गुजराती में वर्षा Dodi, राड़ा Dodi या वाछेटी कहते हैं। संस्कृत में बृहत जीवंतिका कहा गया है।
वर्णन की बात करें तो वर्षा Dodi एक वर्षाकालीन बेल होती है। इसके पत्तों को तोड़ने से दूध निकलता है। पत्तों में एक प्रकार का गोलाई लिए वर्तुल होता है। फूल हल्के पीता सफेद होते हैं। औषधीय उपयोग की बात करें तो टेलोसमा पेलिडा आयुर्वेद में एक बहुत ही कम प्रसिद्ध औषधीय बेल है जो एस्क्लेपियाडेसी परिवार से संबंधित है। इसका उपयोग परंपरागत रूप से काली खांसी, सर्दी और अस्थमा के इलाज के लिए किया जाता है। इसके कच्चे फल और फलों की सब्जी बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बनती है। अब बात करते हैं मुख्य जीवंती के बारे में जो हमें जानना जरूरी है। तो जीवंती का परिचय। जीवंती के औषधीय गुणों के बारे में चरक संहिता में भी उल्लेख मिलता है। जीवंती एक ऐसी लता है जिसका आयुर्वेद में पेट और त्वचा संबंधी समस्या के उपचार से लेकर राज्य अस्थमा यानी टीबी के इलाज के इस्तेमाल में उपयोग किया जाता है। जीवंती की जड़, पत्ता, फूल और फल सबका औषधि के रूप में भिन्न भिन्न रोगों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। चलिए जीवंती के करिश्माई अनजाने फायदे के बारे में जानने के लिए आगे बढ़ते हैं। जीवंती क्या होती है? जीवंती के साग को सागों में श्रेष्ठ कहा गया है। चरक संहिता के जीवनीय दशमानी एवं मधुर स्कंद के अंतर्गत जीवंती का उल्लेख मिलता है। जीवंती, स्वर्ण जीवंती एवं अश्व तथा दीर्घ जीवंती आदि इसके भेद माने गए। कुछ विद्वान लोग Dendrobium macraei को तथा Dregea volubilis को जीवंती मानते हैं। पंजाब में जीवंती Cimicifuga foetida को जीवंती नाम दिया गया है। वस्तुतः यह जीवंती से भिन्न है, जो हम पहले भी बता चुके हैं। वास्तविक जीवंती का वानस्पतिक नाम Leptadenia reticulata और इसको अंग्रेजी में Leptadenia कहते हैं। चलिए अब जानते हैं कि जीवंती को और किन किन नामों से जाना जाता है। संस्कृत में जीवंती, जीवनी, जीवा, जीवनिया, मधुस्त्रवा, शाक श्रेष्ठा, डोडा ये संस्कृत के नाम कहे गए। हिंदी में जीवंती और Dodi, कन्नड़ में Dodisoppu या Palateegeballi, गुजराती में मीठी Dodi, खरखोडी और नानी Dodi, तमिल में Palaikkodi, Palakudai, तेलुगु में कालासा मुकुतुमुडु, मराठी में Dodi या राय Dodi, मलयालम में अतापतियन, अताकोदियन, इंग्लिश में कोर्क स्लो वर्ट आदि नाम से जानी जाती है। अब बात करते हैं जीवंती के औषधीय गुणों की। जीवंती के फायदे के बारे में जानने के लिए सबसे पहले उसके औषधि कारक गुणों के बारे में जानना जरूरी होता है। जीवंती प्रकृति से मधुर, शीतल, लघु, स्निग्ध, वात, पित्त और कफ को हरने वाली, रसायन शक्ति बढ़ाने वाली, चक्षुषी यानी आंखों के लिए हितकारी, ग्राही यानी रोचक, आयुष्य यानी जीवनवर्धक, ग्रहण यानी पुष्ट करने वाली, स्पर्म को बढ़ाने में फायदेमंद, गले के लिए अच्छा यानी स्वरीय, जीवनीय, सूतबंधिनी यानी कि पारे को बांधने वाली, वृष्य यानी शुक्र को और बल को बढ़ाने वाली, श्वासहर, स्नेहोपग यानी कि स्नेहन में सहायक तथा स्तन्यकारक यानी स्तन में दूध बढ़ाने वाली होती है। यह रक्तपित्त, कान और नाक से खून बहने की बीमारी, क्षय, दाह या जलन, ज्वर एवं खांसी से राहत दिलाने में मददगार होती है। इसके फल मधुर, गुरु, बृहण तथा धातुवर्धक होते हैं। इसका तेल बाल तथा कफवर्धक, वातपित्त से आराम दिलाने वाला, शीत मधुर तथा अभिसंधि यानी आंख की बीमारियों में उपयोगी है। जीवन्ती का साग समस्त सागों में श्रेष्ठ होता है। यह अग्निरोपक, पाचक, बलकारक, वर्णीय, बृहण, मधुर तथा पित्त शामक होता है। जीवन्ती के पत्ते और जड़ प्रशीतक, चक्षुष्य, मृदुकारी, बलकारक, परिवर्तक, उत्तेजक, वाजीकर तथा स्तन्यवर्धक होते हैं। जीवन्ती के फायदे और उपयोग। जीवन्ती में पौष्टिक कारक गुण होता है और अन्य कौन कौन बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है तो उसके बारे में आगे जानते हैं। नक्तांध्यता यानी कि रतौंधी में जीवन्ती का उपयोग। जीवन्ती का औषधीय गुण रतौंधी के इलाज के लिए बहुत फायदेमंद होता है। जीवन्ती के 5 से 10 ग्राम पत्तों को घी में पकाकर रोज सेवन करने से रतौंधी में लाभ होता है। मुंह संबंधी बीमारियों यानी मुंह के घाव के इलाज के लिए लाभकारी होती है jivanti. Jivanti beneficial in mouth ulcer. समान मात्रा में जीवन्ती के पेस्ट तथा गाय का दूध मिलाकर जो पेस्ट बनेगा उसमें मधु तथा 8वां भाग राल मिलाकर मुख तथा होठ के घाव पर लेप करने से घाव जल्दी भर जाता है। पसलियों के दर्द के लिए इलाज में राहत दिलाती है जीवन्ती। अगर पसलियों के दर्द से परेशान हो तो जीवन्ती के जड़ के पेस्ट में 2 गुना तेल मिलाकर लेप करने से पसलियों के दर्द में आराम मिलता है। खांसी को कम करने के लिए 10 से 12 ग्राम जीवन्ती आदि द्रव्यों से बने चूर्ण में विषम मात्रा में मधु तथा घी मिलाकर खाने से कास में लाभ मिलता है। राज्य एक्समा यानी कि टीबी के इलाज में जीवन्ती से लाभ। Benefit of Jivanti to treat tuberculosis. TB के लक्षणों से आराम पाने में जीवन्ती बहुत काम आता है। 5 से 10 ग्राम जीवन्ती आदि घी का सेवन करने से राज्य एक्समा में लाभ होता है। अतिसार या दस्त को रोकने के लिए जीवन्ती का उपयोग। खाने पीने में गड़बड़ी हुई नहीं कि दस्त की समस्या हो गई। पुटपाक विधि से निकाले हुए 10 मिली जीवन्ती रस में 10 से 12 ग्राम मधु मिलाकर पीने से अतिसार में लाभ हो जाता है। इसके अलावा जीवन्ती साग को पकाकर दही, अनार तथा घी के साथ मिलाकर खाने से अतिसार में लाभ मिलता है। पित्तज शोथ के इलाज में लाभकारी होती है जीवन्ती।
जीवन्ती का औषधीय गुण पित्तज शोथ या सूजन को कम करने में बहुत मदद करती है। जीवन्ती को पीसकर पैतिक शोथ पर लेप करने से शीघ्र लाभ मिलता है। संधि शोथ या गठिया के इलाज में जीवन्ती का उपयोग। जीवन्ती की जड़ तथा ताजे पत्तों को पीसकर लगाने से जोड़ों के सूजन और दर्द से आराम जल्दी मिल जाता है। व्रण या घाव को जल्दी ठीक करने में लाभकारी होती है जीवन्ती। अगर अल्सर या घाव ठीक नहीं हो रहा है तो जीवन्ती पेस्ट की लुगदी बनाकर 3 दिन तक व्रण पर बांधने से व्रण जल्दी भरने लगता है। जीवन्ती के पत्तों को पीसकर घाव पर लेप करने से घाव जल्दी भर जाता है। त्वचा संबंधी बीमारियों के इलाज में भी जीवन्ती लाभकारी होती है। जीवन्ती, मजिष्ठा, दारू हल्दी, कपिलक के काढ़ा एवं तुतिया की पेस्ट में पकाए घी तथा तेल में सर्जरस तथा मोम मिलाकर मरहम की तरह प्रयोग करने से बिवाई फटना, चर्म कुष्ठ, एक कुष्ठ, किटिप कुष्ठ तथा अल्सर में जल्दी से ही लाभ मिलता है। बुखार के कारण जलन के कष्ट से दिलाए राहत जीवन्ती। जीवन्ती जड़ से बनाए गए काढ़े में 10 से 30 मिली घी मिलाकर सेवन करने से बुखार के कारण होने वाली जलन कम होती है। सूजन से राहत दिलाने में जीवन्ती का उपयोग। जीवन्ती आदि द्रव्यों का यवांगु बनाकर घी तथा तेल से सोख कर वृक्षाम्ल के रस में खटाकर सेवन करने से अर्श, अतिसार, वात गुल्म, सूजन तथा हृदय रोग का शमन होता है तथा भूख की वृद्धि होती है। जीवन्ती का उपयोगी भाग जैसे कि जड़, पत्ता, फूल और फल। जीवन्ती का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए? यदि आप किसी खास बीमारी के घरेलू इलाज के लिए जीवन्ती का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बेहतर होगा कि किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह के अनुसार ही उसका उपयोग करें। चिकित्सक के सलाह के अनुसार 3 से 6 ग्राम मूल फल 50 से 100 मिली काढ़े में ले सकते हैं। अब बात करते हैं जीवन्ती कहाँ कहाँ पर पाया जाता है। भारत में यह उप हिमालय क्षेत्र तथा दक्षिण प्रायद्वीपीय क्षेत्र में 900 मीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है। इसके अतिरिक्त गुजरात, उत्तर प्रदेश, पंजाब एवं दक्षिण भारत में भी प्राप्त होती है। इसी के साथ जय भारत, जय हिंद, जय धर्मेंद्र।